गुड मॉर्निंग आनन सर बहुत बहुत शुक्रिया आज जी बिसनस को अपना वक्त देने के लिए कंजंप्शन स्टॉक्स से करते हैं शुरुआत क्योंकि हम पेज इंडस्ट्रीज की भी बात कर रहे थे से पहले काफी सारे कंजंप्शन औरेंटेट स्टॉक्स में फोकस में अच्छे आएं बाइन लार्ज अट लिस्ट और साहरा भी दे रहे हैं बाजार को किस तरह का अप्रोच होना चाहिए सर इस समय कंजंप्शन स्पेस को लेकर एक स्लोडाउन का डर बना हुआ है भारत में ह और रूरल इंडिया में ज्यादा डिमांड नहीं देखी है वो कुछ हद तक करेक्ट हो सकती है क्योंकि मेरा मानना यह है कि अगले कुछ महीनों में मौनसून और उसके बाद एलेक्शन भी आ रहे हैं इसलिए खर्चा जादा रहेगा रूरल इंडिया पे ध्यान जादा र पानी चाहिए और इस हिसाब से जो स्टॉक्स ऐसे हैं जो रूरल इंडिया पे जादा निर्भर करते हैं उसमें आपको कुछ हद तक रूजहान पॉजिटिव दिखना चाहिए तो रूरल थीम पर जादा फूकस करें या इसलिए वहां पर आपको आगे अच्छा ट्रैक्शन मिल सकता है ओटो और इस्पेशली टूवीलर्स पर भी यही राय रहेगी सर्थ क्योंकि पिछला साल दो आटो कंपनी के लिए बढ़िया राय है टूवीलर्स में हम देख रह जो वालियूम था वहां नहीं पहुंचा है और इसके कई कारण है एक्सपोर्ट मार्केट भी बजाज जैसी कंपनी के लिए खराब रहा है डूमेस्टिक मार्केट में भी रुजान थोड़े से वीक रहे हैं लेकिन ये जो है मेरे सब सब करेक्ट होना शुरू हुआ है कई कंपनी उन्हें ने एक मॉडल्स मेनांस किया है हीरो जैसी कंपनी जो है वो अभी भी आपको 5% डिविडेंट डील पर मिल रही है और इसके साथ-साथ उन्होंने भी ऐलान किया है कि वो हर तिमाई में कई सारे नए मॉडल्स इंट्रिउस करते आएंगे तो मेरे सब से एक् है महिंदरा ने काफी बढ़िया रिटरन दिया है और टाटा मोटर्स में भी काफी उमीद है कि वो इस साल अच्छा पर्फॉर्मेंस देगे लेकिन टाटा मोटर्स में मेरा मानना यह है कि आप इंटरनेशनल कंपनी से साथ पंपेर करें तो आलेडी ट्रेडिंग वैल्यू जो है इवी अबिटा पांच के उपर से ट्रेड कर रहे हैं और कई ज़्यादा इंटरनेशनल कंपनी से कम ट्रेड करती है तो हलाकि इसमें पॉजिटिव पर्फॉर्मेंस रहेगा डेट कम होती नजर आ रही है इस साल अल्मोस्ट बिलियन डॉलर से उसके बावजूद जो अंसलेरी कमटीज की भी पर्फॉर्मेंस बढ़िया रही है बैटरी कमटीज की पर्फॉर्मेंस देख लीजिए बाकी जो कॉंपोनेंट्स बनाती है उसके लिए और टायर स्टॉक्स इस्पेशली पिछले दो हफतों में टायर्स में बड़ी तेजी आई है यहां पर क्या यहां तक अंसलेरी का सवाल है वो उसमें एक फाइदा यह रहता है कि वो नाट ओली इंडिया पर ड्लोबली भी कई कंपनिया जो हैं एक्सपोर्ट कर रही है और इसके कारण उनका जो मार्केट है वो काफी बड़ा रहता है लेकिन इस वक्त अनफॉर्चुनेटली यह दो माहौ से जा रहा है और यूएस में भी यही उमीद है कि अगले दो तिमायों में वहां पर भी स्लोडाउन आता हुआ शायद इटली इस उमीद यह लगा के बैठे हैं कि वहां पर भी थोड़ी से स्लोडाउन आना चाहिए तो ऐसे माहौल में एंसिलरी कंपनी बे थोड़ा मार्केट काफी बहतर है तो इसके कारण भी थोड़ी सी राहत मिल सकती है लेकिन दोनों के बीच में अगर आपको चुनना है तो मेरे यह साब से टायर्स शायद थोड़े से बहतर रहेंगे तो टायर स्टॉक्स पर रखे नज़र जबरदस्त तेजी इस स्पेस में हमने आते हो भी देखे है रिसेंटली अचा सार अभी हम कमिन्स के मैनेजमेंट से बात कर रहे थे और दमदार आउटलूक उनकी तरफ से आगे का आया है बीचल के आज नंबर्स आने वाले हैं क्याप गोड्स और इंफ्रा आजद थीम में तो जबर्दस मोमेंटम बना हुआ है सरकार की भी स्पेंडिंग काफी हाई है एफ़ए 24 के लिए यह आउटलूक बरकरा रहेगा जिस तरह से इनकी और बुक बढ़िया ग्रोथ दिखा रहे है एग्जेक्यूशन भी अच्छा की निर्भरता जादा है वो पेमिंटम Conway मिल रहा है क्यानी सेंट्रिल गर्म्नेंट्ट से फिर भी पेमिंट मिल जाता मेरा मन नہा यह Uh कईक्छ बालता सा मुश्किल और के संभावना हो सकती है और कि वले आप काम कर लें около पीमचη टीले होने यह ना जहां तक मेरे हिसाभ स मेरे इसाब से mostly capital goods जो है काफी expensive नजर आ रहे हैं और क्योंकि आज कल market जो है वो top line growth के ओपर ज्यादा तबज्ज़ देता है तो top line growth आएगी तो इसके कारण ऐसा नहीं है कि हाँ पर कोई आपको शेतर में गिरावट नजर आएगी लेकिन यहां से पैसा बनाना मेरे इसाब से थोड़ा सा और मुश्किल होता जा रहा है क्योंकि काफी हद तक growth जो है stocks में already आ चुकी है valuations थोड़े सी ज़्यादा stress दिख रहे हैं मुझे तो valuation थोड़े stress है वैसे outlook in companies के लिए अच्छा बन रहा है सर valuations की बात लगेगी तो banks में आपका क्या view बन रहा है क्योंकि कुछ दो दिन पहले bank nifty almost नई record पर हमें आते वे दिखा था और बढ़िया reversal रहा है especially PSU banks का valuation catch up भी अच्छा रहा है अभी भी वो room दिख रहा है थोड़ा और valuation expansion का banks में so valuation expansion से ज़्यादा earnings growth पर जो देन तो earnings growth काफी अच्छी आ चुकी है banks में और अभी तक कोई ऐसे असार नजर नहीं आ रहे हैं जिससे ये कहा जाए कि banking में growth कम आईगी तो अगले अगें 12 से 18 महिने तक मेरे इसाब सिर बैंकिंग शेत्र में कम से कम earnings की कोई प्राब्लम निजर नहीं आती है लेकिन अगर आपको private versus public देखना है तो अभले ही public sector banks थोड़ेश चीप लग रहे हैं लेकिन SBI और शायद bank को बरोडा को छोड़के ज़्यादा तर banks में जो है मेरा यह मानना है कि market share collapse होता रहेगा compared to private sector banks तो अगर आपको ऐसी कंपनियों में निवेश करना चाहिए जहां पर TASA deposit जो है वो growth होती रहे और वो ज़्यादा अता private sector में होगी बड़े या छोटे बन इस बात की public sector में तो public sector का market share कम होने यह कारण अगर public sector में उनिवेश करना है तो मेरे साबसे SBI सबसे बहतर bank नजर आता है banking में भी बहुत market share तेज है, technology भी बढ़िया है और valuation भी सबसे ज़्यादा frontline banks में सबसे कम है ओके तो अभी भी PSU bank से valuation कम है और earnings बढ़िया है तो वहाँ पर भी और थोड़ा catch up आपको बनते हो दिख रहा है सर मैंने इतने सारे sectors पूछे बट आपका कहां पर conviction इस समय बाजार में क्यूंकि अच्छा run-up होई मार्केट में तो fresh अगर capital डालना है तो कहां पर जादा अच्छे returns मिल सकते हैं तो फिलहाल तो थोड़ा सा cautiously करना चाहिए क्योंकि इस level से market के लिए बहुत जादा उपर जाना भी थोड़ा सा मुश्किल लगता है क्योंकि global situation को देखते होए बाकी countries में जो है क्योंकि जान negative रहने की संभावना पूरी तरह से बन रही है इंडिया में भी बहुत जादा तेजी करना मुश्किल रहेगा valuations already इंडिया के बाकी emerging markets के मुकाबले कोई बहुत सस्ते नहीं और जहां पे भी आपको growth नजार आ रही है तो अगर आपको इस वक्त डालना है तो मेरे इसाब से जो definite steady state growth आ रही है वो banking में है तो आपको portfolio में banking रखना चाहिए अगर आप वो contrarian play करना है तो अगर तो IT में शायद आप देख सकते हैं हला कि यहां पर थोड़ी सी और गिरावट आने की पूरी संभावना है क्योंकि US में market अभी stable नहीं हुआ है लेकिन US में अगर banking अच्छा करना शुरू हो जाएगा और at least वहाँ पर अब negative news आने की हमावना कम हो गई है तो इंडियन IT को फिर से शायद demand फिर से बरतावा नजर आ सकता है लेकिन फिलहाल ऐसा कोई संकेत नहीं है तो थोड़ा सा ये long term है लेकिन valuation इतने correct हो चुके हैं कि मेरे इसाब से वहाँ पर अभी भी आपको कुछ upside में सकता है बाखी आपको इने चुने shares बहुत सारे मिल जाएंगे mid cap, small cap में लेकिन अची ध्यान रखना चाहिए कि mid cap, small cap में अगर कहीं भी आपको liquidity की problem नजर आई market में तो यहाँ पर performance जो है खराब जाती है earnings can be whatever they want तो liquidity फिलहाल काफी अच्छी है बजार में इसलिए mid cap भी आप निवेश कर सकते हैं लेकिन इसमें थोड़ा का अंडर्वेश टेहना जो होगी है तो चलिए यह है आपके लिए mid cap, small cap में थोड़ा आक्षन है बाजार का IT पर करिये focus valuation के लिए अट्राक्टिव है हाला कि out of the woods completely कहना इससे मुश्किल होगा बहुत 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 शुक्रिया आनन्ट अन्दन साहब आज हमें अपना वक्त देने के लिए और काफी सारे सेक्टर्स पर एक डीटेल अपनी राए भी शेयर है